दोस्तों, टीम India को पहला t20 मुकाबला जीतने के लिए चाहिए थे 116 रन, फिर हो गया बड़ा चमत्कार। जी हाँ दोस्तों, भारत और zimbabwe के बीच पहला t20 मुकाबला काफ़ी हाई वोल्टेज और रोमांचक रहा। तो बताएंगे आखिरी ओवर तक कौन सी टीम ने इस बड़े मुकाबले को जीत लिया है, साथ ही कौन कौन से बल्लेबाज और गेंदबाज का पहले t20 मुकाबले में जलवा देखने को मिला है, कैसे Ravi bishnoi के आगे zimbabwe पूरी तरह से ढेर हो गई है, तो आपको पूरा हाईलाइट बताएंगे।
है।
साथ ही कौन सी टीम ने मुकाबला जीत लिया है, आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए। दोस्तों, इस बड़े मुकाबले में टीम India ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला।
किया।
zimbabwe की ओर से मधवेरा और इनोसेंट केया ओपनिंग के तौर पर आए, लेकिन मुकेश कुमार ने इनोसेंट केया को जीरो पर पवेलियन में पहुंचा दिया और टीम India को छह के स्कोर पर पहली सफलता दिला दी। उसके बाद में बल्लेबाजी करने आए मारियन नेट भी बाईस रन बनाकर पवेलियन लौट गए और Ravi bishnoi ने टीम India को एक और सफलता दिला दी। तो वही सिकंदर राजा कप्तान भी जल्दी आउट हो गए और टीम India को देखते देखते चौहत्तर के स्कोर पर पांच सफलता मिल चुकी थी। उसके बाद में तो zimbabwe का कोई भी प्लेयर्स ज़्यादा देर तक नहीं टिक सका और एक के बाद एक पवेलियन में जा चुके थे। जब Ravi bishnoi अपनी पारी में चार विकेट उखाड़ चुके थे और टीम India को एक के बाद एक बड़ी सफलता दिला चुके थे। लेकिन अंत में मडांडे ने काफ़ी शानदार बल्लेबाजी की और पच्चीस गेंदों पर नाबाद उनतीस रन की पारी खेली, जिसकी बदौलत zimbabwe का स्कोर तेज गति से आगे की ओर बढ़ा और zimbabwe अपना स्कोर सौ के पार कर गया। हालांकि zimbabwe के नौ विकेट जल्दी गिर चुके थे, लेकिन ये आखिरी के बल्लेबाज टिक जाने से zimbabwe की पारी काफ़ी शानदार रही और zimbabwe ने निर्धारित बीस ओवर में एक सौ पंद्रह रन बना दिए और टीम India को यह बड़ा मुकाबला जीतने के लिए एक सौ सोलह रन की जरूरत थी।
दी।
जवाब में लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम India की शुरुआत बेहद खराब रही। डेब्यूटेंट अभिषेक शर्मा बिना खाता खोले पवेलियन में लौट गए। टीम India को जीरो पर पहला झटका लग चुका था। उसके बाद में ऋतुराज गायकवाड़ आए और दो रन बनाकर पवेलियन लौट गए। तो वहीं रियान पराग भी आए और दो रन बनाकर पवेलियन लौट गए। बाद में रिंकू सिंह भी बिना खाता खोले पवेलियन लौट गए। टीम India बाईस पर अपने चार विकेट गंवा चुके थे और टीम India की हालत पूरी तरह से गंभीर हो चुकी थी। उसके बाद में ध्रुव जुरेल और साथ में कप्तान shubhman gill के बीच साझेदारी देखी गई, जब shubhman gill एक के बाद एक अग्रेसिव शॉट लगाते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन दस ओवर तक टीम India तैंतालीस तक पहुंचा था कि ध्रुव जुरेल भी सात रन बनाकर पवेलियन में लौट। टीम India तैंतालीस पर ही पांच विकेट गंवाने के बाद टीम India की ओर से अब shubhman gill और washington sunder पर सारी उम्मीदें टिकी हुई थी, लेकिन इन दोनों ने कुछ समय तो मैदान पर बिताया, लेकिन उसके बाद में टीम India के लगातार विकेट गिरते रहे, जिसकी बदौलत टीम India पूरी तरह से बैकफुट पर चले गई।
गए।
देखते देखते टीम India की पारी डैश मैच होते हुए नजर आई, जहां में टीम India इस बड़े मुकाबले को हार गई। इसी में टीम India इस बड़े मुकाबले को जीत सकती थी, लेकिन टीम India की खराब बल्लेबाजी के चलते यह बड़ा मुकाबला हारना पड़ा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ताकि क्रिकेट हाईलाइट से जुड़ी सारी अपडेट आप लोगों को हमेशा देखने को मिलती रहे।